नमस्कार दोस्तों, ये बैंक निफ़्टी का 50 मिनट का चार्ट है। उसमें आप देख सकते हैं कि बैंक निफ़्टी इधर ओपन हुई और फिर इतने तक गई। इस ट्रेंड लाइन से रेजिस्टेंस लेके ये नीचे की तरफ आई और इधर रेंज बाउंड हो गए, उसने ये ब्रेक किया नीचे की तरफ, फिर ये कंटिन्यू मोमेंट में नीचे की तरफ आई। इधर से ये लास्ट आवर में इतने तक अप मोमेंट दी। अभी अपने पहले बैंक निफ़्टी की ऑप्शन चेन देख लेते हैं, जिससे पता चले कि रेजिस्टेंट या सपोर्ट कहाँ पे है। तो अभी चले जाते हैं बैंक निफ़्टी की ऑप्शन चेन में। बैंक निफ़्टी की ऑप्शन चेन, उसमें आप देख सकते हैं कि बैंक निफ़्टी में सबसे ज़्यादा पुट ओ आई इस लेवल पे, और आप उसमें देख सकते हैं कि वॉल्यूम इस लेवल में है। ये टेन अगस्त की है और स्ट्राइक ये है। ऐसे ही इस तरफ कॉल ओ आई सबसे ज़्यादा इस लेवल पे और वॉल्यूम देखा जाए तो इस लेवल पे सबसे ज़्यादा है। सेकंड हाईएस्ट ओ आई की बात की जाए तो ये है, पर नियरेस्ट नियर ओ आई की बात की जाए तो ये है और वॉल्यूम सेकंड हाईएस्ट इस लेवल पे। तो ये लेवल की लेवल हो सकता है। अगर इस लेवल से बैंक निफ़्टी 44,500 से सपोर्ट लेती है, उसके ऊपर ही टिकती है, तो फिर 45,000 तक आ सकती है। 44,000 को ब्रेक करती है और उसके नीचे ही रहती है तो फिर टारगेट आ सकते हैं 44,000, और उसको ब्रेक होने के बाद ये भी टारगेट आ सकते हैं जो 43,500 है। इधर पीसीआर की बात की जाए तो वो है 0.60, मतलब नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है जो बेरिश है। अभी अपने चले जाते हैं बैंक निफ़्टी के चार्ट में, तो आप देख सकते हैं ये है बैंक निफ़्टी का चार्ट। उसने इसी तरह नीचे की तरफ मूवमेंट दिए और इस ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लेके अप मूवमेंट दिए। कल अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके 44,500 के नीचे आता है तो फिर ये टारगेट आ सकता है पहला 44,290। अगर उसको भी ब्रेक करता है तो 44,000 भी आ सकता है और उसको ब्रेक करने के बाद टारगेट आ सकते हैं 43,945।
अगर उसके ऊपर टिकता है और 44,610 को क्रॉस करता है तो उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 44,742। अगर उसको ब्रेक करता है तो फिर 45,000 आ सकता है। अभी अपने ये जानते हैं कि अगर market gap up gap down या फ्लैट ओपन होता है तो कैसे बाइंग या सेल कर सकते हैं। समझो कि bank nifty gap down open होती है, वो लेवल है उसका 44,305, उस लेवल के आसपास ये गैप डाउन होती है और फिर उसको ब्रेक नहीं करती है, ऊपर निकलती है तो टारगेट आ सकते हैं 44,722। ये टारगेट आने से पहले ही उसको क्रॉस ये करना पड़ेगा 44,610 को। उसके नीचे ही रहती है, उसको गैप डाउन ओपन होती है और फिर उसके नीचे रहती है तो टारगेट आ सकते हैं 44,096 और उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 43,756 और उसको ब्रेक करने के बाद टारगेट हो सकते हैं 43,347। इसको अगर ये ऊपर निकलती है उसको ब्रेक करके उसको ब्रेक करके तो इसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 44,913 और उसको भी ब्रेक करती है तो टारगेट हो सकते हैं 45,277 और उसको ब्रेक करने के बाद टारगेट हो सकते हैं 45,680। तो वीकली bank nifty की रेंज की बात की जाए तो वो होगी 45,035 से 43,964। की लेवल होगा 44,610। उसके नीचे रहती है तो बेरिश होगी और उसके ऊपर निकल जाती है bank nifty गैप अप होके होके और उसके नीचे नहीं आती तो फिर ये टारगेट आ सकते हैं। समझो कि गैप अप ओपन हुई इस लेवल पे और इसके नीचे ही रहती है तो फिर ये टारगेट आ सकता है। और अगर गैप अप ओपन हुई उसके ऊपर ही टिकती है, इसके नीचे नहीं आती तो फिर ये टारगेट सब आ सकते हैं। ये था bank nifty का एनालिसिस। अभी अपने देखते हैं निफ़्टी। ये है निफ़्टी का चार्ट, उसमें आप देख सकते हैं कि निफ़्टी इधर से ओपन हुई, फिर इधर रेजिस्टेंस लेके कंटिन्यू नीचे की तरफ मूवमेंट में आई और लास्ट आवर में ये इतने तक बंद हुई। ये ये जो लो है डे का, ये सपोर्ट का काम करेगा। अगर ये ब्रेक होता है तो निफ़्टी नीचे की तरफ आएगी और ये जो क्लोज हुआ है उसके ऊपर ओपन होती है और उसके नीचे नहीं आती है तो फिर इस लेवल तक भी आ सकती है। अभी अपने निफ़्टी का रेजिस्टेंट और सपोर्ट ड्रॉ करने के लिए पहले निफ़्टी की ऑप्शन चेन में जाना होगा। यह है निफ़्टी की ऑप्शन चेन, उसमें आप देख सकते हैं कि निफ़्टी में पुट ओ आई सबसे ज़्यादा इस लेवल पे है और वॉल्यूम की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा इस लेवल में जो ये स्ट्राइक है, और जो कॉल ओ आई की बात की जाए सबसे ज़्यादा इधर है, पर ये इम्पोर्टेंट रहेगी कॉल ओ आई जो है 19,500 के आसपास। दूसरा आप देख सकते हैं कि जो ये स्ट्राइक है उसमें इधर इतनी कॉल ओ आई है और इधर 92,949 है जो इससे ज़्यादा है। और दूसरा कि ये जो निफ़्टी है इस स्ट्राइक के नीचे क्लोज हुई हुई है, तो कल गैप डाउन होने का चांस ज़्यादा है। अगर गैप अप भी होती है तो ये नीचे इतने तक तो आएगी, अगर ओपन इधर हुई तो भी ये 19,400 तक आ सकती है और उसको ब्रेक नहीं करती है तो फिर ये नीचे की मोमेंट पहले 19,300 फिर 19,200 तक भी जा सकती है। और पीसीआर की बात की जाए 0.66 है जो नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है, बेरिश है। अभी अपने चले जाते हैं निफ़्टी का चार्ट में। है निफ़्टी का 50 मिनट का चार्ट, उसमें आप देख सकते हैं कि निफ़्टी इस लेवल से सपोर्ट लेके इतने तक आई है। जो अपने ऑप्शन चेन देखिए उसमें निफ़्टी में 19,400 पे रेजिस्टेंट है और निफ़्टी उसके नीचे क्लोज है। अगर उसको ब्रेक करती है तो फिर जा सकती है 19,500 तक, और उसको ब्रेक नहीं कर रही है तो फिर ये लेवल आ सकते हैं 19,300। की लेवल होगा 19,405। निफ़्टी अगर उसके ऊपर निकलती है फिर उसको ब्रेक करती है या उसके नीचे ही रहती है गैप डाउन होके, तो फिर टारगेट आ सकते हैं नीचे की तरफ 19,315 और उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 19,249 और उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 19,139 और उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 19,011। अगर उसके ऊपर टिकती है और ऊपर ही रहती है, उसको ब्रेक नहीं करती है, तो फिर टारगेट हो सकते हैं 19,448 और उसके बाद के टारगेट हो सकते हैं 19,540 और उसको ब्रेक करने के बाद टारगेट आ सकते हैं 19,624 और उसको ब्रेक करती है तो फिर टारगेट हो सकते हैं 19,752। समझो कि निफ़्टी गैप अप ओपन हुई, जो लेवल ये जो लेवल है उसके आसपास गैप अप ओपन हुई या इधर गैप अप हुई और उसको ब्रेक नहीं कर रही है या उसके आसपास हुई, उसको ब्रेक नहीं कर रही है, तो नीचे की तरफ ये इस लेवल तक भी आ सकती है और बाद में ये लेवल भी आ सकती है। और गैप डाउन होती है और उस लेवल को इस लेवल पे गैप डाउन होती है, समझोगे, और उसको ब्रेक नहीं करती है, इधर से सपोर्ट लेती है, फिर ऊपर निकलती है, तो पहले ये टारगेट आएगा फिर ये टारगेट आएगा। तो ये था निफ़्टी और बैंक निफ़्टी का एनालिसिस। ऐसा ही एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।